वाश्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारी YouTube चैनल वभीता कास्नियास वर्ड में दोस्तों आज की जो मेरी रेसिपी है वह है मठ्री मठ्री आज मैं आपको एक नए तरीके से बनाने बताने वाली हूं तो आज हम एक नहीं तरीके से मठ्री बनाएंगी इसके लिए मैंने डेड़ गटोरी बर्के मैंने मैदा लिया है और इसमें मैं अजवाइन है मेरे पास इस वीडियो में आपको साथ में मैं कीचन के लिए कुछ ट्रेक्स और टेप्स भी बताऊंगी तो पूरी वीडियो को फिर मैहीं से लिए ब्लास तक पैसे नमक डाला है मैंने और इस भी इंग एड़ कर रही हूँ थोड़ी सी। मैं बहुत अच्छी सी बनने वाली मत्री है क्योंकि एक बहुत ही अलग तरीके से कर शाण सी किंद यह यह बनाने हैं 我ू जो कसूरी में थी खराब हो जाती है लेकिन अगर आप इसे फ्रीज में रखेंगे तो वह बिल्कुल कुल-कुरी ही रहेगी वह सुखी-सुखी रहेगी गिली नहीं होगी अब मैं इसमें मौहिन के लिए रिफाइंड ओयल एड़ कर रहे हूं और इसमें मौहिन इतना डालेंगे कि जो यह मैदा है इसकी मुठियां बनने लग जाए यह देखिए यह कुछी इस तरह से अगर आप इसे चाहें तो आप इसमें घी का भी मौहिन डाल सकते हैं पर घी के मौहिन से बाद में जो मठ्याया है या कोई भी आप चीज बनाते हैं ठंडी होने के बाद में वह जो घी है वह हमारे मूह में उसका टेस रलक्स स्याता है इसिते हैं मौहिन ते का ही हम मौहिन देते है अब आटे को गुंद लेंगे गुंगुने पानिस में इस आटे को गुंदिया है अब इसे 10 मिनट के लिए चूड़ दें गटेंगे आप इसे नहीं ते अल debit से न, 넣लेंगे स्वावचिह अन siendo हम बनाकर चापाति बेन लेंगे यह देखिये मैंने इसे पापड येतनी पत्ली रोटी बेल लिए पापड से यादा है कि कभी बार हाले की पापड है वो बहुत जादा हो जाते हैं तो फिर हमें लगता है कि अब इसका क्या करें तो आप तो एक राद को फ्रीज में रखते हैं अगले दिने उसकरें वह ऐसी इस तरह से दबाते हुए से फोल्ड कीजिए, यह हम नहीं तरह की एक मठ्री बना रहे हैं, आज अलग तरह से, साइडों से भी इसे दबाते रहें, प्रेस करते हुए से इस तरह से रोल बना लेंगे हम इसे, थोड़ा थोड़ा दबा देंगे, ताकि जहां से थोड़ा गैप है चपाती में, तो सारा अच्छे से चिपक जाए, और अगर यहां से नहीं चिपके तो आप इसके पानी लगा कर इसे चिपका सकते हैं, इस तरह से यू कर देंगे, और अब हम इसे काट लेंगे चाकू से, यह टेड़ा चाकू रखेंगे हम, इस तरह, यह देखिए, इस तरह से यह मठियां हम बनाएंगे, और इस तरह से मैं सारी मठियां बना लूँग, यह देखिए, इस तरह सारी मठियां हम बना लेंगे पहले, फिर हम इन यह फ्राइ करेंगे, यह देखिए, यह बहुत ही खुबसूरत से मठरी है, यह बनकर तयार हो गई है, देखिए अब हम इसे थोड़ा थोड़ा प्रेस करके और इसके अंतर टिप कर देंगे तीन से चाय मिनट के लिए हम इसे सिम पर ही पकाएंगे क्योंकि बैदा है तो पकने में थोड़ा सो टाइम तो लगेगा तो इस तरह से हम इने गॉल्डन ब्राउन होने तक हम इनको फ्राइ करें गे इदेखिये एक एक करके हम इसमें खूब सारी डाल सकते है तास्या अठ एक बार में हम इसमें फ्राइक कर लेंगे यह देखे, बहुत ही खुप्सूरत लग रही है, और खाने में भी बहुत ज्यादा टेस्टी लगेंगी, यह देखे, कितना सुंदर कलर आ गया है, गॉल्डन ब्राउन कलर की ओख चुकी है, और शिख चुकी है, उनको आपको सिंपे ही सेखना है, क्योंकि हमने चपाती को र नालू भी, यह देखे, मैं इसी सर्व कर रही हूँ आपके लिए, इस पे थोड़ा सा मैं स्प्रेड कर रही हूँ चाट मसाला, जिससे इसका टेस्ट अधिक बढ़ चाएगा, यह देखे, इस ती वाली आप यह मठी बनाईए, मुझे बताईए कि कैसी बनी, मेरे कमेंट स सब्सक्राइब कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेर कीजिए, और चलिए मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ, थैंक्यू